सो हाय गाइस, मेरा नाम है Harish और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Past Pages Stories by Harish. स्वागत है आप सभी लोगों का आज की इस वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव, काफी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि Dubai Visa के रिगार्डिंग कुछ नए रूल्स आए जो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। सो गाइस आप वीडियो में एंड तक बने रहिए, बिना इस टाइम को वेस्ट किए हम टेक ऑफ करते हैं। दुबई ने रिसेंटली अपने विजिट वीजा और टूरिस्ट वीजा के जो रूल्स है उसमें कुछ अपडेट दी है। तो गाइस ये वीडियो आप प्लीज एंड तक देखिए। अगर आप दुबई की अपनी विजिट जो है एनी टाइम रिसेंटली प्लान कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाने वाला है। सो गाइस क्या नए रूल्स हैं, क्या अपडेट है, हम वीडियो में आगे बात करेंगे। पहले मैं आपको ये चीज एक एग्जांपल देके समझाता हूँ। एक लेटेस्ट इंस्टेंस है जो हमारे सामने अभी आया है। तो गाइस एक न्यूज रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कोचिन में लगभग दस से बीस लोगों को एयरपोर्ट से इसलिए डिपोर्ट कर दिया गया, जो लोग दुबई जा रहे थे ऑब्वियसली उन्हें इसलिए डिपोर्ट कर दिया क्योंकि उनके पास इनएडिक्वेट डॉक्यूमेंट थे, उनके डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर नहीं थे। अब गाइस कमी यहाँ किसी भी चीज में हो सकती है। आप ये सोच रहे होंगे कि सर डॉक्यूमेंट से आपका क्या मतलब है। सो गाइस अगर हम बात करें इसमें फंड्स की भी कमी होने की वजह से आपको डिपोर्ट कर दिया जा सकता है। होटल बुकिंग, आप अगर किसी रिलेटिव के घर जा रहे हैं तो उनका डॉक्यूमेंटेशन। जी हाँ गाइस, ये कुछ नए रूल्स हैं जो कि चेंज हुए हैं। अगर अब आप समझे होंगे कि मैं किन रूल्स की बात कर रहा हूँ, मैं किन डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहा हूँ। सो गाइस रिसेंटली ये इंस्टेंस हुआ है। एक और इंस्टेंस, एक और न्यूज से ये पता लगा कि कुछ लोग दुबई पहुंच गए थे लेकिन एयरपोर्ट पे इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ने उन्होंने वापस इंडिया डिपोर्ट कर दिया क्योंकि उनके पास उनके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं थे। जी हाँ गाइस, आप भी सोच रहे होंगे कि सर ऐसा तो हमने यूरोप के कुछ कंट्रीज में सुने ऐसे एग्जाम्पल, अब ये दुबई में कब से होने लग गया? तो गाइस ये अब से होने लग गया है। दुबई भी जो है यूरोप के कल्चर को फॉलो कर रहा है। जहां इंडियन पासपोर्ट, जहां पाकिस्तानी पासपोर्ट की बात आती है गाइस, तो वहां अब दुबई जैसी कंट्री भी अपने रूल्स जो है स्ट्रिक्ट करने लगी है। तो गाइस ये नए रूल कुछ इस प्रकार हैं, तो आप वीडियो में एंड तक बन रही है। अब आगे हम बात करेंगे कि क्या नए रूल दुबई ने निकाले हैं, क्या नई जो रेस्ट्रिक्शंस है वो निकाल दी इंडियंस के लिए कि आपको इतना फंड तो लाना जरूरी है अगर आप टूरिस्ट या विजिट वीजा पे जा रहे हैं, क्या होटल बुकिंग के बारे में इंफॉर्मेशन, ये सब हम वीडियो में आगे बात करेंगे। सो गाइस सबसे पहले तो बात करते हैं फंड्स की। जो हमारा नंबर वन पॉइंट है वो है फंड्स। गाइस यहाँ जो है दुबई ने ये लागू किया है कि आपके पास मिनिमम अगर आप एक महीने के वीजा पे जा रहे हैं तो तीन हजार दिरहम, जो कि होता है लगभग सिक्सटी एट थाउजेंड के आसपास, आप बाकी कैलकुलेट कर लीजिए करंट डे रेट के अकॉर्डिंग, इतना फंड या तो आपके पास कैश हो दिरहम्स में, या आपके पास डेबिट कार्ड अकाउंट में हो, या आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट इतनी होनी चाहिए। तो गाइस आपको जो है तीन हजार दिरहम्स मतलब सिक्सटी एट थाउजेंड के अराउंड फंड्स वहां शो करने पड़ेंगे अगर एयरपोर्ट पे आपसे पूछा जाता है कि आप कितने पैसे कैरी कर रहे हैं। तीन के चार हजार हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तीन हजार दिरहम से कम अगर होगा तो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। जी हाँ गाइस, अब इसमें अच्छी चीज क्या है कि क्रेडिट कार्ड की लिमिट भी अगर अड़सठ हजार सिक्सटी एट थाउजेंड अवेलेबल है तीन हजार दिरहम्स के बराबर, तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये काफी बेटर चीज है। ऑब्वियसली अगर आप दुबई जा रहे हैं तो आपके पास कोई ना कोई क्रेडिट कार्ड तो होगा ही। अगर दो क्रेडिट कार्ड की लिमिट भी एक की तीस है एक की चालीस है तो आपका काम जो है गाइस यहाँ हो गया है। तो आपको तीन हजार दिरहम के बराबर का या तो बैंक स्टेटमेंट या डेबिट कार्ड में लिमिट या क्रेडिट कार्ड में लिमिट होना जरूरी है।
तो गाइस इसी अपडेट में आगे एक और इन्फॉर्मेशन है कि अगर आप लॉन्ग स्टे वीजा के लिए जा रहे हैं, मतलब ऐसा वीजा जो एक महीने से अधिक है, तो गाइस आपके पास पांच हजार दिरहम्स का लगभग बैलेंस होना चाहिए, चाहे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या बैंक में या कैश, जब आपसे एयरपोर्ट ऑफिशियल पूछते हैं। तो ये इस अपडेट की आगे इन्फॉर्मेशन थी। गाइस अब हम बात करते हैं सेकंड अपडेट क्या है। तो गाइस आपके जो पासपोर्ट की वैलिडिटी है उसको भी चेक किया जा रहा है, वो जो है छह मंथ तक की होनी चाहिए। सो गाइस आपको इसका भी ध्यान जो है यहाँ रखना है। गाइस तीसरा जो इंपॉर्टेंट अपडेट है ये है गाइस कि यहाँ जो है होटल बुकिंग की चेकिंग हो रही है, मतलब आपको प्रॉपर होटल बुकिंग आपके पास होनी चाहिए। मतलब आप देख लो वो लोग होटल में कॉल करके भी पूछ रहे हैं कि भाई साहब इस डेट की इस नाम की इस बंदे से बुकिंग है या नहीं। इतनी स्ट्रिक्टनेस जो है दुबई जैसा कंट्री ला रहा है अपने आप में। तो आप जो है होटल बुकिंग प्रॉपर रखिए, अपने पासपोर्ट में जो छह महीने की वैलिडिटी है उसको प्रॉपर रखिए। सो गाइस आगे इस इंफॉर्मेशन में यह है कि अगर आप अपने किसी रिलेटिव के घर जा रहे हैं तो उनका जो डिटेल्स आपके पास होनी चाहिए, अकोमोडेशन डिटेल्स, मतलब वो कहाँ रहते हैं, कैसे रहते हैं, उनका रेंट पेपर वगैरह ये भी देख सकते हैं। आप इन सब डॉक्यूमेंट्स का इंतजाम करके जाइएगा। जो अकोमोडेशन से रिलेटेड जहां प्रॉब्लम आएगी वहां आप फंस जाओगे। तो होटल बुकिंग प्रॉपर हो, अगर आप होटल बुकिंग नहीं किसी रिलेटिव फ्रेंड के घर जा रहे हो तो उनका एड्रेस प्रॉपर होना चाहिए, उनका जो रेंट पेपर है वो भी मांग सकते हैं और उनकी कॉन्टेक्ट डिटेल भी यहाँ मांग सकते हैं। गाइस आगे इस अपडेट में कहते हैं कि अगर आप दुबई विजिट वीजा के पर्पज से जाते हैं तो आपको वहां जॉब करना अलाउ नहीं है। अगर जॉब करनी है तो प्रॉपर वर्क वीजा होना चाहिए। टूरिस्ट वीजा और विजिट वीजा पे आप वहां जॉब नहीं कर सकते। आप जॉब ढूंढ सकते हैं लेकिन जॉब प्रोहिबिटेड है on other type of visa. सिर्फ वर्क वीजा पे आप जो है यहाँ जॉब कर सकते हैं। सो गाइस ये कुछ नई इन्फॉर्मेशन थी दुबई वीजा से रिगार्डिंग। गाइस अब हम बात करें, आपको लग रहा होगा कि सर इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपने दे दी, इतने सारे चेंजेस अचानक से हो गए हैं, क्या हमसे ऐसा होगा कि हमसे सवाल होंगे? तो गाइस टोटली डिपेंड करता है आपके कॉन्फिडेंस पे कि आप एयरपोर्ट किस कॉन्फिडेंस से जाते हैं। हो सकता है आपसे ना पूछें, हो सकता है आपसे होटल बुकिंग्स ना पूछें, हो सकता है आपसे अमाउंट फंड्स ना पूछे, हो सकता है आपसे रिलेटिव का नाम ना पूछे, हो सकता है आपसे वहां आप जिससे मिलने जा रहे हैं उनका नाम पता ना पूछें। लेकिन गाइस अगर पूछ लिया तो आपके पास ये चीजें होनी चाहिए। सो गाइस सिर्फ इसीलिए हम ये इन्फॉर्मेटिव इंपॉर्टेंट वीडियो बनाते हैं कि आप एयरपोर्ट पे जाके ना फंस जाएं। आप चार पांच मिनट अपने यहाँ जरूर इन्वेस्ट करें, लेकिन ऐसी इन्फॉर्मेशन लेके जाएं कि आपका वहां पैसा बचे। अगर आपको चलो इंडिया वालों ने भेज दिया लेकिन दुबई जाके आपसे ये चीजें पूछ ली तो वहां पंगा हो जाएगा, क्योंकि दुबई जाना काफी ईजी था, दुबई ट्रेवल करना बहुत ईजी था आज से दो तीन साल पहले, लेकिन गाइस अभी जो है रूल्स यहाँ चेंज हो चुके हैं, तो आपको इन चीजों का ध्यान रखना है। और वैसे भी तीन हजार दिरहम तक का बैलेंस तो ऑब्वियसली अगर आप दुबई जा रहे हैं तो इतना तो पैसा हम लेके जाते ही हैं। बाकी होटल बुकिंग्स तो बिना होटल बुकिंग के कोई दुबई नहीं जाता। सिर्फ सिंपल सी बात नहीं है कि आप अपने डॉक्यूमेंट सारे प्रिपेयर करके एक फाइल में रख लें ताकि कोई आपसे पूछे तो आप उन्हें बता सकें। सो इन सब से देख के मुझे जो मेरा ऑब्जर्वेशन है वो ये है कि दुबई ने अपना जो है एयरपोर्ट इंस्पेक्शन प्रोसेस जो है काफी टाइट कर दिया है। मतलब एयरपोर्ट एयरपोर्ट पे जो इंस्पेक्शन होता है ट्रैवलर्स का, वो काफी टाइट कर दिया है। डॉक्यूमेंट्स की स्क्रूटनी काफी टाइट कर दी है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन काफी टाइट कर दिया है। सो गाइस इससे मुझे यही समझ में आ रहा है। और और अगर गाइस अभी आपको लग रहा है कि दुबई में काफी सारी जॉब्स अभी भी हैं, सो गाइस ऐसा नहीं है। दुबई में कोविड के बाद में जितनी भी जॉब्स थी उससे डबल लोग जा चुके हैं। तो गाइस वहाँ proper proper job opportunity currently बहुत कम है। एक होता है ना कि जाओ जॉब मिल जाए अच्छी खासी, ऐसा कुछ नहीं है। मेरे पास तो लाइव एग्जांपल ऐसे जो लोग हैं जो दुबई जाके आए हैं, लेकिन उनका रिव्यू है कि कोई प्रॉपर तरीके की जॉब नहीं, जैसे वो इंडिया में कर रहे हैं, कोई प्रॉपर कोई ऐसी जॉब अभी फिलहाल इतनी ईजिली आपको नहीं मिल सकती, क्योंकि इसका एक ही रीजन है कि अमाउंट ऑफ पीपल, मतलब जॉब्स कम है और काम करने वाला ज्यादा पहुंच चुके हैं वहां पे। इसीलिए गाइस ये airport inspection, documents verification, purpose of stay, ये सब पूछा जाने लगा है गाइस दुबई में, क्योंकि ऐसा तो सिर्फ यूरोप वाले कंट्रीज में होता था ना। हमने भी ये सुना है, हमने मैं भी इतने सालों से आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, तो मैंने भी ये सुना है, मैंने भी ये देखा है कि यूरोप के वीजा में इतनी प्रॉब्लम्स आती हैं, ये दुबई के एयरपोर्ट इमिग्रेशन में ऐसी प्रॉब्लम कब से आने लग गई। गाइस देखो ना, यहाँ जो है साउथ की दो सिटीज से बीस से तीस लोगों को जो है बैरिट कर दिया, एयरपोर्ट से बाहर कर दिया कि आपके पास इम्प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स है, और कुछ लोगों को तो दुबई से ही वापस इंडिया भेजा। तो गाइस ये जो रूल्स हैं यहाँ चेंज हो रहे हैं, तो हमें कुछ नहीं करना, हमें ध्यान रखना है अपने डॉक्यूमेंट्स का, हमें हमें बचना है इन सब चीजों से, हमें अपने डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर रखने हैं, कोई इशू कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। सो गाइस इस वीडियो के एंड में मुझे आपसे बस इतनी सी उम्मीद है, आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, आप इस वीडियो को उन लोगों के साथ शेयर कीजिए जो लोग दुबई जाने वाले हैं, ताकि वो इस loss of time, loss of money से बचें। आप अपने टिकट भी बुक कर लें लेकिन दुबई ना पहुंच पाए तो लॉस आपका होगा, वीजा का लॉस होगा, तो उस लॉस से बचें। अपने चार से पांच मिनट इस वीडियो में इन्वेस्ट करें, अपने ऐसे किसी दोस्तों के साथ शेयर करें जिनके लिए ये वीडियो देखना बहुत जरूरी है, जिनके लिए इन्फॉर्मेशन बहुत जरूरी है। गाइस जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी, गूगल में किसी भी वेबसाइट के आर्टिकल को आपको मिल जाएगी, लेकिन टाइम्स ऑफ इंडिया का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ। गाइस अगर ये वीडियो काफी इन्फॉर्मेटिव आपको अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अगर फिर भी आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट डाउन करके पूछ सकते हैं। मैं फिर से ये कहूंगा, जरूरी नहीं है कि आपसे ये सब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो, लेकिन जब आपका अगर हो जाए इन केस तो आप जो है प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स अपने दिखा सके। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो से वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। तो गाइस एंड में जाते जाते मैं बस एक ही लाइन बोलना चाहूंगा, आप देखते रहिए Past Pages. जाते जाते हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हमें मिलता है मोटिवेशन, आपको मिलते रहेंगे रियल टाइम नोटिफिकेशन ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।